नमस्कार, मैं जहांगीर आलम, आप देख रहे हैं Coalfield Mirror, हर पल आपके साथ।
ए खुदा, ये तेरी कैसी खुदाई, नेक बंदों के बीच हैवानियत कैसे समाई। नाजिश है मुझे उस खुदा पर, नौबत भी लाएगा, कुछ खास वक्त देखकर दरिंदों का हिसाब ज़रूर लगाएगा। अपना भी एक दौर चला, अपना भी दुनिया को समझने का, एक दौर अब चल रहा दुनिया को समझाने का। कोई भी हो रिश्ता, कोई भी हो, जब दिल पाक न रहे तो हर रिश्ता नाजायज़ बन जाता है। चल पड़े हम अतीत की ओर, जानवर से शुरू जानवर पर। अपनों की बस्ती में मेरी हस्ती भी ख़त्म होने लगी है, अपनों की बस्ती में मेरी हस्ती भी ख़त्म होने लगी है। वो आए अपने मतलब से, मगर मुझे लगा मुझसे दिल लगी है।
CFM news channel. आज हमारी टीम के एन यू के एक स्टूडेंट जो मास्टर डिग्री कर रही है, उनका नाम है Twinkle Verma. आज हम लोग उनके घर पे आए हुए हैं। Twinkle Verma के बारे में ये कहा जाता है कि जहाँ ये शौक़ है, चंचल है, उसके साथ इनकी राइटिंग जो स्पिरिट है वो बहुत अच्छा है और काफ़ी तेज़ी के साथ वो उभरती हुई कलाकारों में उनका शुमार हो रहा है और अपनी पोएट्री से वो इस शहर में एक शनाख्त बनाई हुई है। आइए उनसे जानते हैं कि वो खुद बेटी होकर बेटियों के बारे में क्या सोचती है। Welcome in our channel. क्या नाम हुआ आपका?
Twinkle Verma.
अच्छा, अभी आप कहाँ पढ़ते हो?
आ, मैं अभी काजी नजरुल विश्वविद्यालय की सेकंड सेम की छात्रा हूँ।
अच्छा, आपकी अपने बचपना के बारे में कुछ बताओ।
मेरी बचपन आ, आ, और नॉर्मल लड़कियों की तरह नहीं गुजरी है। मैं शुरू से ही अपने पिता के साथ रही हूँ, अपने माँ को माँ के साथ उतना वक्त नहीं बिताई हूँ और पिता से मैं बहुत कुछ सीखी हूँ। मेरा दुकान है बनपुर मिनी मार्केट में, वहाँ पे दो साल की उम्र से मैं वहाँ पे अपना वक्त बिता रही हूँ और बहुत कुछ सीखने को मिला है। तो
अभी आप मास्टर डिग्री कर रही हो, आप यूनिवर्सिटी जाते हो, क्या होता है आपका रूटीन यूनिवर्सिटी में?
जी जी रूटीन यही है कि ग्यारह बजे से लेकर पाँच बजे तक क्लास होती है और मुझे सारा क्लास करना, मतलब मुझे रोज़ जाना और क्लासेस करना, टीचरों की बातें सुनना, दोस्तों को दोस्तों के बिना मैं नहीं रह सकती हूँ। मेरे ज़िंदगी में दोस्तों की बहुत अहम भूमिका है।
आ, आपके बारे में कहा जाता है कि आप बहुत अच्छा अभी एक, एक पोएट्री लिख रही हो, ये सोच आपको मन में कहाँ से आया?
जी। जी, मैं आ, लिखती थी, बीए से स्टार्ट की हूँ। तो जब मैं लिखती थी, देखिए मैं आज जो भी कर रही हूँ बहुत बड़ा योगदान है। किसी ने मेरा उपहास किया था कॉलेज टाइम में, तो मैं बहुत धन्यवाद देना चाहूँगी कि उन्होंने मेरा खिल्ली उड़ाया, मेरा मजाक उड़ाया, जिससे मैं आज इस तरह से अच्छा लिख पा रही हूँ और अच्छा करने का प्रयास मैं जारी रखूँगी।
शिक्षा जो आप ग्रहण कर रहे हैं उसमें यूनिवर्सिटी आने जाने में, उठने में, सुबह में या शाम में आते होंगे, परेशानी होता होगा, तो ये परेशानी जो आप झेल रहे हैं, मतलब क्यों, किस लिए?
जी। क्योंकि मुझे अपने पैरों पर खड़ा होना है, मेरा माता पिता का जो सपना है मुझे पूरा करना है, इसीलिए।
फ्यूचर में क्या बनना चाहते हैं?
मुझे स्कूली स्तर पर शिक्ष शिक्षिका बनना है।
शिक्षिका ही क्यों?
क्योंकि मुझे लगता है कि एक जो स्कूल स्तर पर स्कूली स्तर पर जो शिक्षिकाएँ होती हैं या फिर शिक्षक होते हैं, वो एक कुम्हार के रूप में होते हैं, जो आ, मतलब घड़े को जिस तरह से कुम्हार तैयार करता है, कच्चे घड़े को मिट्टी का आकार जो देता है, तो उस रूप में मैं काम करना चाहती हूँ। बच्चों को एक नए तरह नए सिरे से मैं शिक्षा देना चाहती हूँ।
मैंने एक समाज को बनाना चाह रहे हैं।
जी।
आपकी स्ट्रेंथ क्या है, हौसला कहाँ से मिलता है आपको?
हौसला मुझे पिताजी से मिलता है। उन्होंने मुझे इस काबिल बनाया है कि मैं हर परेशानियों से लड़ सकती हूँ, हर मुसीबतों का सामना कर सकती हूँ।
ज़िंदगी में कभी ऐसा लगा कि नहीं अब पढ़ाई को स्टॉप कर देना चाहिए, ना नहीं पढ़ना चाहिए?
जी बिल्कुल नहीं, क्योंकि पिताजी जितना भी मैं थक जाऊँ फिर भी पिताजी कहते हैं कि पढ़ाई को आप अपना जारी रखिए, और पढ़ाई को कभी स्टॉप करने के लिए किसी ने नहीं कहा, ना मुझे खुद कभी ख्याल आया, क्योंकि मैं बहुत मुसीबत से यहाँ तक पहुँची हूँ। तो फिर इस स्तर पर आकर, इस जगह पर आकर अगर मैं पढ़ाई छोड़ने की बात कहूँ तो ये बेवकूफ़ी होगी।
क्या आप खूबसूरत हैं, यंग भी हैं, तो आपको कभी छेड़खानी का समस्या सामने आया आपके सामने?
जी बिल्कुल।
तो उसको कैसे हैंडल किया आप?
जी आ, मेरा थोड़ा सा है कि आ, मुझे ये सब पसंद नहीं है छेड़खानी, और जब लोग छेड़ते हैं, बदमाशी करते हैं, तो मैं वहीं पर जगह पर ही मैं उसका जवाब दे देती हूँ। और मैं और लड़कियों को मैं संदेश देना चाहूँगी कि अगर इस तरह का आपके साथ अगर हादसा होता है, छेड़खानी होती है, तो आप वहाँ पे हल्ला मचाएं, लोगों को जनाएं कि आपके साथ क्या हो रहा है, ताकि वहाँ के लोग आपका आपकी सहायता कर सकें। और छेड़खानी अगर अगर एक दिन लोग करते हैं, अगर उस समय उसका जवाब ना दिया जाए तो उनका मन बढ़ जाता है उस तरह से।
चलिए,
इन दिनों हम लोग देख रहे हैं कि जो लड़कियां प्यार में धोखा खा जा खा जा रही है तो वो सुसाइड कर ले रही है, डिप्रेशन का शिकार होकर के अपना ज़िंदगी हार जा रही है। ऐसी लड़कियों के बारे में
मतलब मानसिक तनाव क्यों हो जा रहा है?
देखिए, प्यार जब हम किसी थर्ड पर्सन से करते हैं तो इसका कारण ये है कि परिवार में लोग उसे ध्यान नहीं देते हैं, तभी प्यार पाने के लिए लोग घर से निकलते हैं और कुछ ऐसे दरिंदों के चपेट में आ जाते हैं। तो मैं उनसे यही कहना चाहूँगी कि प्यार मोहब्बत अपनी जगह है, पढ़ाई लिखाई अपनी जगह पे है। आपकी ज़िंदगी बहुत बड़ी है, और आपको अपने मुकाम को पाने के लिए मतलब यहाँ इस दुनिया में इतने लोग इतने सारे लोग अपने मुकाम को पाने के लिए ना जाने कितने मशक्क़त करते हैं और ये जो ज़िंदगी मिली है, हम इसे खुद अपने आप को ख़त्म करके ज़िंदगी गंवा दे रहे हैं तो शायद ये बेवकूफ़ी है। तो मैं यही कहना चाहूँगी कि और लड़कियों को कि आप प्यार कर रही हैं, अच्छी बात है, लेकिन अपने करियर को आप पहले प्राइवेसी में रखें, उसको आप पहले ध्यान दें और प्यार मोहब्बत तो होता रहेगा। जब आप किसी मुकाम पे खड़ी हो जाएँगी तो लाखों हज़ारों लड़के आपसे प्यार करने के लिए लाइन पर रहेंगे।
मतलब आपका कहने का मकसद है कि पहले आप अपना फ्यूचर बना लें।
जी, फ्यूचर बनाना है।
कहा जा रहा है कि वेस्टर्न कल्चर का हम लोग बहुत रट्टी लगाए हुए हैं और कहा जाता है कि वेस्टर्न कल्चर हिंदुस्तान में हावी हो रहे हैं। हमने देखा कि इन दिनों जो वैलेंटाइन मनाया जिन लड़के और लड़कियों ने, वो वो क्या मैसेज देना चाह रहे थे?
जी। सबसे पहली बात कि हमारा जो समाज है वो मॉडर्निटी की तरफ बढ़ रहा है, लेकिन मॉडर्निटी सिर्फ कपड़ों से या फिर बाहरी दिखावे से नहीं होता, वो सोच से होनी चाहिए।
एंगेज मैरिज में आप किसे प्राथमिकता देंगे?
जी आ, मैं दोनों को सपोर्ट करती हूँ, क्योंकि आजकल जो डाइवोर्स होता है, जो तलाक होता है, उसमें दोनों ही रहते हैं, लव मैरिज भी और अरेंज मैरिज भी। लव मैरिज में कहीं कहीं ये सुनने मिलता है कि लड़का झूठ बोल के शादी करके ले गया, कुछ कमाता नहीं है, तो उसके कारण भी तलाक हो जाता है। और जो अरेंज मैरिज में उसमें ज़्यादातर ये खबरें रहती हैं कि दहेज के कारण तलाक हो जाता है, लड़कियों को वो रख नहीं पाते हैं। तो दोनों को ही सपोर्ट करती हूँ।
एक तरफ सच्चा प्यार हो और दूसरी तरफ पैसा हो, दौलत हो, आप दोनों में किसको चूज करोगे, किसको चुनोगे?
जी बिल्कुल, मैं सच्चे प्यार को चूज़ करूँगी। पैसे और दौलत का क्या है, वो तो आ जाएंगे और कल चले जाएंगे, लेकिन जो सच्चा प्यार है वो सिर्फ लाइफ में एक ही बार आता है, बार बार उसका।
आपने कॉलेजिंग की, अभी आप यूनिवर्सिटी में हो, इसके बाद फिर आपका क्या इरादा है?
जी। जी मैं इसके बाद बीएड करना चाहती हूँ, ताकि मैं उस स्कूल स्कूल स्तरीय पर मैं शिक्षिका के पद ले सकूँ।
ऐसे कोई टीचर है जिनको आप बहुत मिस कर रहे हो अपनी ज़िंदगी में, लगता है कि उनकी और साथ मिलती तो आपकी स्टडी में और निखार आता?
मेरे जीवन में किसी एक शिक्षक का मैं नाम नहीं लूँगी, क्योंकि जितने भी शिक्षक जुड़े हैं, जितने भी गुरु जुड़े हैं, मुझे सबसे किसी ना किसी से कुछ ना कुछ ज़रूर मिला, तो मैं किसी एक का नाम नहीं ले सकती हूँ। मेरे स्कूल में, मेरे कॉलेज में और मेरी यूनिवर्सिटी में। और ख़ासकर जो गुरु रहते हैं वो सिर्फ उनसे शिक्षा मिलती है, साथ में जो दोस्त रहते हैं और भाई बहन हैं, छोटे बड़े, सबसे हमें कुछ ना कुछ सीखने को मिलता है। तो मेरे लिए वो सभी गुरु का ही काम करते हैं।
अच्छा, एक बात बताओ कि आपको अगर एक लाख रुपए मिल जाए तो सबसे पहला काम आप क्या करोगे?
मुझे अगर इस तरह का कुछ ये मिलता है, पैसा मिलता है तो सबसे पहले मैं उसे स्कूल पर खर्च करना चाहूँगी, शिक्षा पर मैं बढ़ावा देना चाहूँगी। और सबसे आज का जो समय है, सबसे ज़्यादा अहम भूमिका निभा रहा है शिक्षा। शिक्षा अगर नहीं है तो शायद कुछ भी नहीं है, उनका अस्तित्व ही नहीं है।
उनका रिलेशन होता है, दोस्ती होता है, दोस्ती बहुत दिन तक जाती भी है, फिर मोहब्बत भी होता है, लेकिन लास्ट में जो लड़के होते हैं वो शादी करने से इनकार कर देते हैं।
जी। जी।
वैसे लड़कों के लिए आप क्या कहोगे?
देखिए सभी लड़के शायद उन लोगों को मैं गलत नहीं कहूँगी। पारिवारिक तनाव भी रहता है और कुछ अपनी ज़िम्मेदारियाँ भी रहती है, साथ ही साथ कुछ लड़के बदमाशियाँ भी करते हैं। तो मेरा उनका यही कहना है कि जब आप किसी को अपना हम सफ़र हम नहीं बना सकते हैं तो फिर आपको उसकी ज़िंदगी से खेलना और तो वो आपका कोई हक नहीं है। आप अगर आपके लिए आपके पास ज़िम्मेदारियाँ हैं तो आप अपनी ज़िम्मेदारियों को देखें, प्यार को आप प्यार की तरफ आप ध्यान ही ना दें।
आपका अब तक का सबसे अच्छा अचीवमेंट क्या रहा?
मेरा सबसे अच्छा अभी तक अचीवमेंट यही है कि मैं आ, लिख पा रही हूँ। ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है। और CFM जो न्यूज़ चैनल है उनके द्वारा मैं आ, दो से चार, चार से आठ, आठ से बारह और बारह से बीस लाइन जो ये मैंने अभी तक जो लिखना शुरुआत किया है लिखने का, तो उन लोग उस चैनल का मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि मुझे इतनी दूरी तक वो लेकर आए हैं। और मैं आशा करती हूँ कि और मुझमें और निखार लाने की वो प्रयास करते रहेंगे।
हिंदुस्तान में ये भी कहा जाता है कि बंगाल की सरजमीन से खासकर हिंदी में कोई लड़कियां उभर नहीं पा रही है एज ए राइटर। कितना उम्मीद लग रहा है आपको कि आप आसनसोल का नाम पूरी दुनिया में रोशन कर पाओगे?
हिंदी से
मैं ये सोचती हूँ कि तमाम न्यूज़ चैनल सभी सभी चैनल हर तरह के न्यूज़ को दिखाते हैं, बताते हैं, लेकिन एक CFM चैनल ऐसा है जो हमारी प्रतिभाओं को, हम जैसी और भी जो आ, हमारी जो सहेलियां हैं और दीदी हैं, तो उन लोगों को इस प्लेटफॉर्म पर मौका मिला है अपनी प्रतिभाओं को निखारने का। और ये जो मौका CFM चैनल ने ही दिया है, तो अगर और सब चैनल तो इधर का खबर मतलब यहाँ वहाँ का खबर बताते हैं, लेकिन ये हमारी प्रतिभाओं को निखार रहे हैं।
अच्छा, आपकी जो ये यूनिवर्सिटी है के एन यू, उसमें आपके बारे में कहा जाता है कि आप टॉम बॉय के नाम से मशहूर हैं, क्यों ये लफ्ज़ आपके बारे में कहा जाता है?
जी, जी, मेरा लिबास है जीन्स शर्ट का, इसीलिए कहा जाता है। और चाल चलन व्यवहार सब लड़कों की तरह है, क्योंकि मेरी परवरिश भी लड़कों की तरह ही हुई है। मेरे पिता ने मुझे कभी बेटी समझा ही नहीं, हमेशा बेटा का मान दिया है और बेटे की तरह ही मुझे पाला पोसा है और बेटे की तरह ही मुझे सशक्त बनाया है।
आप तो चाहते तो आप इंग्लिश को लेके आगे बढ़ सकते थे, लेकिन आपने मास्टर में हिंदी को ही क्यों चुना?
क्योंकि हिंदी हमारी मातृभाषा है और जब हम अपने मातृभाषा को ही सही से नहीं पहचान सकते हैं, सही से जान नहीं सकते हैं, तो फिर दूसरे भाषा को हम कैसे ऑब्ज़र्व कर सकते हैं। और अभी के जो युवा पीढ़ी है, अगर उनसे क ख ग अ आ पूछा जाए तो शायद वो नहीं बता पाएंगे। तो हम इससे पता चलता है कि हिंदी का जो स्तर है वो किस तरह से नीचे होते जा रहा है। तो हम जो हिंदी लेकर हम सभी पढ़ रहे हैं तो एक तरह से मैसेज है। और हिंदी पर हिंदी पर कविताएं जो छप रही है CFM news के द्वारा, तो इससे पता चल रहा पता चल रहा है आसनसोल वालों को, जो बंगाली जो कल्चर है कि हाँ, आसनसोल शहर में भी हिंदी की जो प्रतिभा है वो बहुत है और निखर रही है। पिता के बारे में भी मैं कुछ कहना चाहूँगी कि पिता जनक है तो माँ जननी है, पिता नदी है तो माँ धारा है। पिता वो है जो परिवार के लिए सोचता है, बच्चों के भविष्य की कल्पना करता है। बच्चों को बच्चों का माँ के गर्भ में आते ही पिता का सोच भी गर्भवती हो जाता है। पिता की कुर्बानी दिखती नहीं किसी को, दिन भर कड़ी धूप में पसीना बहाना, बारिश में भीग कर बच्चों को सींचना, आंधी तूफान से लड़कर बच्चों को आगे बढ़ाना।
Sir, welcome in our channel.
Thank you.
आपकी बेटी मास्टर डिग्री कर रही है, हम लोग आकर आज आपका इंटरव्यू ले रहे हैं, कैसा महसूस हो रहा है आपको?
हाँ। बहुत अच्छा।
अच्छा, एक कभी सोचा था आपने कि वो इतना दूर तक पढ़ेगी?
सोचा नहीं था, लेकिन जब पढ़ रही है तो बहुत अच्छा लग रहा है।
आ, उनसे कितनी उम्मीद है?
उम्मीद तो बहुत है कि कुछ करे।
उसकी क्या खूबी सबसे अच्छा लगता है आपको?
वो मिलनसार है, सबका दुख सुख बांटती है और कभी वो नेगेटिव नहीं सब सोचती है, वो हमेशा पॉजिटिव रहती है। पॉजिटिव सेंस उसका सबसे बेटर क्वालिटी है।
कुछ फादर होते हैं जो बेटी बढ़ने के बाद सोचती है कि सिर्फ उनका शादी करा दिया जाए, उनके करियर के बारे में सोचते हैं।
हम्म।
इस बारे में क्या कहोगे आप?
मैं तो बोलूँगा कि हर पेरेंट्स को चाहिए कि अपना बेटी को पढ़ाए और एक प्लेटफॉर्म दे लाइफ में, ताकि वो किसी पर आश्रित ना रहे, किसी पर डिपेंडेंट ना रहे। बस यही कुछ।
कहा जाता है कि जब बेटी कामयाब होती है तो एक माँ का बहुत रोल होता है, माँ ही बेटी को बहुत सिविलाइज करती है।
जी।
आप ये संस्कार बेटी को कहाँ से दिए?
जी, मैं अरुणाचल से हूँ। मेरा अपना मैके से ही अपना संस्कार जो मिला मैं यहाँ लेके आई, यहाँ ससुराल वालों से जो सीखा मैं अपने बच्चों को सिखाई और उसी को लेके चल रही है।
अब कैसा महसूस हो रहा है बेटी आगे पढ़ रही है?
बहुत अच्छा, बहुत बढ़िया लग रहा,
सब सपोर्ट कैसा मिल रहा है?
बहुत बढ़िया सपोर्ट मिल रहा और हम चाह रहे हैं कि वो अपना पैर पर खड़ी हो।
कहा है बहुत से लोग कहते हैं कि क्या करोगे बेटी को पढ़ाओगे, उनको तो चूल्हा जलाना है।
नहीं, बेटी को पढ़ाना ज़रूरी है।
क्यों ज़रूरी है?
बहुत सारे ऐसा सवाल आता है, बच्चा जब लड़की अपना पैर पर खड़ी हो जाती है, जितना बेटा अपना पैर पर खड़ा होके हो जाता है तो मा, माता पिता को उतना गर्व नहीं होगा जितना बेटी पैर पर खड़ी हो जाएगी तो गर्व होगा उसके लिए।
बहुत सारे बेटी को हम लोग देखते हैं जो बोल जो कहती है कि हम कॉलेज जा रहे हैं, लेकिन वो पार्क चली जाती है। क्या वो बेटी खुद को धोखा दे रही है ना अपनी माँ को धोखा दे रही है?
नहीं, खुद को भी दे रही है, अपने पेरेंट्स को तो देवे कर रही है, लेकिन अपना लाइफ के लिए वो अपना खुद को दे रही है।
वैसे बेटियों के लिए क्या कहोगे?
अब उसके लिए क्या कहा जाए, वो तो अपना पैर पर अपने कुल्हाड़ी मार रही है, अपना भविष्य खुद खराब कर रही है।
और बेटी से कितनी उम्मीद है आपको?
बहुत उम्मीद है, हम चाहेंगे कि सभी लड़की जो भी है वो आगे बढ़े, पढ़े लिखे, कुछ मुकाम हासिल करे।
हम लोग देखते हैं कि इनकी जो फ्रेंड सर्किल है एक टीम की तरह काम करती है। जब आप अपनी बेटी को दोस्तों को देखते हैं तो फिर कैसा महसूस होता है?
हम्म, बहुत अच्छा लगता है देख के।
और दोस्त के लिए कुछ क्या कहेंगे आप?
हाँ, उनको भी कहेंगे कि बाबू पढ़ो लिखो और कहीं एक प्लेटफॉर्म पर खड़ी हो जाओ, जैसे हम कहें कि ये हमारी बेटियां हैं।